आपका स्वागत है आज इस वीडिये में बात काने वाले हैं राष्टिय मानसिक स्वास्ते पुरे निवास सैंस्तान शिहोर मद्य परदेश की बरती जो की बोपाल के पास में ये सैंस्तान इस्तित है जो भी केंडियेट हैं इसके लिए फोरम फिलब कर सकते हैं जिसमें करेंगे तो इसमें कैसे अपलाई करना है पूरी जानकारी चेक करेंगे ओफ-लाइन फोरम आपको कहा से मिलेगा कैसे फॉल फिलब करना है पूरी जानकारी इस वीडियो में लेने वाले हैं स्क्रीन पर आप ये नोटिपिकेशन देख सकते हैं हमारी वेपसाइट पर बिच्चे जेकर लेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं रोड पे ही इंदोर अब आई है पर ही आप जो इस टूट आपका बनावा है यहाँ वीकेंशी जो आउट की हैं इसमें आप देख सकते हैं थ्री एयर के पिरेड के लिए जारी की की हैं आप सबसे बड़ी खास पर दूसरी बात यहां पर आपके पर्मानेट बरती आपके निकलती है तो वहाँ पर आपके लिए बहुत ही बिनिफिट करता है तो पहली विकेंश तो वह इसमें अप्लाई कर सकेंगे पांस साल के उनका एक्सप्रियंस होना चाहिए 75,000 रुपए आपको मिलने वाला है इसके बाद में लेक्षरार की ड्राइवर आईडी की जो पोस्ट है इसमें आपके मास्टर डिगरी होना चाहिए डिवी टी से आपका जो भी सोसल साइं से इसमें 60,000 रुपए आपको पैमिन्ट रेएगा इसके बाद में लेक्टर AAR की जो पोस्ट है माँ देख सकते हैं सारी पोस्ट ये लेक्षराज की इने अपके ये ये बिक्टर अद लेक्षर अपसर की पोस्ट है जिसमें सोसल वरकर से आपके जो भी आपका ग्रेजु आप कंप्लेट होना चाहिए तो अपलाई कर सकेंगी इसके बाद में नेक्स्ट आपके नर्स की जो पोस्ट है पेथरोजी नर्स की अमेसी आपके नर्स से या बीस्टी किस नर्सिंग किया है तो आपने दो साल का एक्सप्रेंस आपके पास होना चाहिए 40,000 रुपे पर मंत आपको पेमेंट रहेगी और फिर इसके बाद में थेरीफिस्ट की पोस्ट है बेचलर डिगरी आपके तरीफिस्ट में होनी चाहिए 40,000 रुपेमेंट आपको इसमें रहने वाली है इसके बाद में आपके आगए वरक्सोप सुप्रवाइजर की पोस्ट इसमें सोसल साइं जो की दो येर का आपका होना चाहिए और साथ में बीड़ वगर आपने किया है तो वन येर का आपके साथ यह दी है तो आप अपलाई कर सकते हैं 35 साल आपकी एज रखी गिए जूनियर असिस्टेंट स्टोर एंड परचेज की जो पोश्ट है ग्रेजुएशन आपके पास होना चाहिए परचेजिंग या स्टोर से समंधित कहीं से भी आपका पांस साल का आपका प्रचेज है तो इसमें 30,000 पेमेंट आपका रहने वाला है इसके बाद में कलर की पोश् आपके पास कोई डिपलोमा हाडवेर से समंधित होना चाहिए तो आपके ग्रेजुएशन के साथ तो आपके लाइक कर सकते हैं 25,000 पेमेंट आपको मिलेगा MTS के दो टोटल पोश्ट है जिसमें ओनले आपका दशवी पास वाले सभी के इन डेटा ग्लेबल रहेंगे 18,000 पेमेंट आपका इसमें रहेगा तो यह पेमेंट आपको देख सकते हैं इमोलेशन अमाउंट जो दिया गए 18,000 पेसिक आपका जो भी इसमें मत पर मत रहेगा ये भी बढ़ने वाला है अगले जैसे साल साल बढ़ता जाएगा उस पे आपका पेमेंट जरूर बढ़ेगा यह इसमें आपका स्किल्टेश्ट इंटर्विया जो भी कुछ होगा उसके आदार पर आपको जो भी जो आपकी इमेल है उस पे आपको सेंड किया जाएगा टाइम और डोकॉमेंट वरिफिकेशन के लिए भी आपका उसी भी सुचित किया जाएगा अब आपको बता दूँ कि इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है आपको मैं दिखाऊंगा उस फोरिमेट को कम्प्लेट बरना है और साथ में उसके साथ ही सेल्फ एकिस्टेड कोपी को सभी को स्कीन करके कम्प्लेट एक सिंगल पीडिय एफ बनानी है उस पीडिय एफ को आ अभी time है आपके पास और only कुछ भी निकरना इस email ID पर Gmail ID जो आपके दीगी है इस Gmail ID पर सबी document आपने जितनी भी document आपके experience एट दस्वी की mark sheet ट्रेंट की mark sheet जैसे आपके इसमें 30 की विकेंची निकली है MTS की दो पद हैं उसके लिए आप कोई भी category से हैं application form पर लब कर सकते हैं MTS के लिए आपको 10 पास की mark sheet लगानी होगी और जो भी आपका application form वो लगाना है category आपकी कोई है तो वो लगानी है domicilia आदार कार्ड आप साथ में लगा सकते हैं उनके सभी की आपके self-attested copy आपको लगानी है self-attested copy को skin करिए सभी document की और जो भी application form आपको दिखाने वाला हूँ उसको भी आप skin करके सभी की single PDF आपको बना कर इस email ID पर आपको छोड़ना है लिखना है कि आपकी जो post है application पोस्ट का नाम और यहां पे छोड़ देना है इसका मतलब यह है तो यहां पे आप देख सकते हैं आप जो भी candidate है जो भी address दिया गया है email ID उस पर send करना है तो आपके पास time में अच्छा है अभी आराम से fill up कर सकते हैं जैसे कि मैंने बताया था annual increment 3% आपका लगेगा जो भी payment होगी उसमें आपका 3% annual increment आपको लगने वाला है paid to live यहां पे आपका देख सकते हैं आपका paid to live भी absentsy एदी होते हैं तो आपका paid to live होंगी मतलब आपको डेड़ दिन की month में आपको payment जो भी छुटी मिलेगी बाकी की आपको जो भी है आप डेड़ दिन की मतलब आपको जैसे 2 महीने में आपको तीन दिन की छुटी आपको मिलेगी तो आपके लिए छुटी भी लागू रहेंगी इसके अलावा paid to live का मतलब यह है कि आपको तीन दिन की छुटी 2 महीने में आपको payment के साथ मिलेगी मतलब आपका कोई भी payment उसमें नहीं कटने वाला है बाके की जो holiday वगरे रहेंगे Sunday रहेंगे वो सबी आपको मिलेंगे इसमें इसके बाद में आप देख सकते हैं इसके तीन साल को बढ़ा कर 5 साल भी किया जा सकता है तो यहां से यह भी अच्छी बात है कि 5 साल के लिए आपको बढ़ाते हैं तो यह आपका benefit हो जाएगा इसमें और यहां पर आप देख सकते हैं जो भी आपकी joint secretary की जो education पर जो भी department है वो आपका वहीं पर करेगा कि आपका क्या selection किस प्रकार से आपका किया जाएगा तो यह आपका complete जानकर यह आप चेक कर सकते हैं आप देख सकते हैं इसमें maximum employee जो भी retired है उसकी age आपके 65 दीगी है मतलब 65 से ज़्यादा आपकी age नहीं होनी चाहिए तो आप इसमें age वाले country जो भी है apply कर सकेंगे तो जो भी candidate है पास के candidate है उनके लिए बहुत ही सान्दरमों का अच्छी post है apply कर सकते हैं जो भी experience मांगा गया है वह जो experience जरूर रखें और साथ में जो आप 10th past के पोस्ट हैं जो 10th past के लिए apply करना चाहते है email id के थुरू आपको apply करना है application form आपको दिखा देता हूँ इसमें आप देख सकते हैं format आपका complete दिया हो गया है यहाँ पर फोटो आपको जो गर लगानी है वो self-attested आपको करनी है इसके आपको PDF बढ़ानी है स्कीन करके यहाँ पर employment है notice number आपको लिखने है आप कौन सी post चे अपलाई करना चाहते हैं वो लिखना है application number आपको लिखने है उसमें application number भी दीगे अपलेकेंट का नाम आपको लिखना है फादर्स नेम लिखना है डेटोवर्ट जेंडर नेसलेटी रिजलेट पीड़लोडी है तो पीड़लोडी का लिखना है mail ID, contact number, permanent address और आपका जो भी technical qualification जो भी रखते हैं वो लिखना है experience कोई रखते हैं तो वो भी आपको लिखना है इसमें normal qualification और जो भी technical दोनों लिख सकते हैं इसमें education जो qualification experience जो रखते हैं वो आपको लिखना है और यहाँ पे आपका complete जो अलग अलग जगह रहे हैं तो आपको अलग अलग जगह के लिए आपे address mention करना है कब से कब तक कहां पर आप या रहे हैं वो complete आपको लिखना है तो जो भी candidate है यहाँ पे देख सकते हैं पूरा complete यहाँ पे जो भी mention करना है यदि एक ही जगह से है प्रमानेंटी तो वहाँ पे आपको एक लिख के पूरा complete address यहाँ पे लिख देना है यह relative बगरा कोई आपके जो डिपार्टमेंट में है तो यह लिखना है नहीं तो नो कर देना है यह incentive यह आपको वरक्स बगरा का कुछ है तो वह यहाँ पे लिखना है जो भी अदर कोई आपकी कुछ रखते हैं तो यहाँ पे लिखना है यहाँ पर candidate के signature यहाँ पर date यहाँ फिलेस यह सभी लिक्यर आपको यहाँ पर change करना है तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ ज़्यादा बड़ा लंबा application फॉरम नहीं है कोई भी application फॉरम की application fee भी नहीं लगने वाली है यह हमारी website से waytozopset.com से डाउनलोड कर पाएंगे या आप मुझे personal message करके भी जानकरी इसके application फॉरम ले सकते हैं जो भी candidate apply करना चाहते हैं apply कर सकते हैं इसके कोई आपका पैसा नहीं लगने वाला है email पर आपको application छोड़ना है और यदि आपका लिए admin card आता है तो आपको वहाँ पे इंटर्वी वगरा जो भी skill test वगरा जो भी करवाए जाएगा उसके लिए आपको जाना है और आपको अच्छा कासा payment इसमें मिलेगा increment भी मिलेगा अधर कुछ allowances भी आपको रहते हैं जो मिलते हैं बाकि ये दूर के लिए भी है तो भी आप अच्छा इसमें कमाई आपके अच्छी खासी रह सकती है क्योंकि age आपकी कोई भी countability नहीं दी गी है age कितनी भी age है आपकी हो गई है तो इसमें apply कर सकते हैं इससे समदेद अधर किसी candidate के कोई curious comment box में comment करके पो सकते हैं जयन दोस्तों